हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब उमीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे वैलकम बैक टू ऐसे क्रेटर गूरूप तो चलिए आज सीखते हैं रेविट के अंदर लैवल कैसे क्रेट करते हैं और लैवल का क्या यूज है तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों हम यहाँ पर project browser के अंदर north elevation open कर लेते हैं इसके पर double click करेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे होगे level 1 और level 2 show कर रहा है तो हम revit के अंदर level का use किसलिए करते हैं दोस्तों अगर हमें कोई भी object एक specific height के उपर draw करना है तो level के through हम उस object के लिए एक specific height create कर सकते हैं जिसके उपर हम उसे draw कर सके हैं तो जैसे आप यहाँ पर floor plan के अंदर भी देख रहे होगे level 1 और level 2 show कर रहा है जब हम level 2 के उपर अगर कोई object ड्रा करेंगे तो वो level 1 से एक specific height के पर draw होगा जैसे यहाँ पर level 2 की height दे रखी है 10 feet इसका मतलब यह दोस्तों जो हमारा level 1 है इससे जो height है यह 10 feet की है अगर हमें यह height change करनी है तो हम यहाँ पर double click करेंगे इसके पर और यहाँ पर इसके height को कम ज्यादा कर सकते हैं 8 feet एंटर करते हैं तो यह हमारी height चेंज हो जाएगी अगर आपको इनका नाम भी change करना है तो यहाँ पर double click कीजिए level 1 की जिए आप ground floor भी लिख सकते हो और side में click कर दीजिए तो यह name भी change हो जाएगा इसका तो अब next हम new level कैसे create करेंगे दोस्तों तो उसके लिए shortcut command होती है और साथ में आप यहाँ पर architecture टैब के अंदर जाएगी डोटम पैनल में यहाँ पर level की command होती है आप डिरेक्ट इसको क्लिक कर सकते हो तो यह हमारी level command open हो जाएगी तो उसके बाद आप यहाँ पर देख रहे होगे अगर यह level नहीं चीए तो आप उसके पर क्लिक कीजिए और ok कर दीजिए और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर cursor को लेगे जाते हो तो आप यहाँ पर देख रहे होगे एक dash line show रही है यह हमारी reference guideline होती है और साथ में यहाँ पर reference height भी show रही है जैसे हम cursor को move करेंगे तो यह height भी change होती जाएगी तो यह जो height show कर रहा है reference के लिए यह कर रहा है कि हमारा जो third level हो second level से कितने height के पर draw होगा तो जैसे मुझे third level 10 feet के पर चीए या 4 feet के पर चीए तो यहाँ पर मैं left click करता हूं और उसके बाद यहाँ पर cursor को right side की तरफ move करता हूं जैसे मैं यहाँ पर end की लेकि जाऊँआ तो फिर से आपको एक test line दिखाई देगी जो हमारी reference guideline है और यहाँ पर हम click कर सकते हैं यह automatic snap ले लेगा इसको align कर देगा in level 1 और level 2 के point से अब हम यहाँ पर zoom करते हैं और अगर हमें इस command से बाहर निकलना है तो उसके लिए escape की दबाएंगे और दुबारा फ इससे hide so करता है इसमें तो अब next की अगर सकते हैं इसके अंबर तो जैसे आप इसको select करोगे तो आप यहाँ पर देख रहे होगे एक tick mark का option है तो जैसे हम यहाँ पर tick mark के उपर click करते हैं तो यह bubble को hide कर देगा और वापीछ से टिक मार्क के उपर क्लिक करते हैं तो वह आप इस सो कर देगा तो आप यहां पर आप देख रहे होगे एक छोटा ब्रेक पाइंट दे रखा है यह किसलिए दे रखा दोस्तों जैसे यहां पर लेवल ट्री और लेवल टू बिलकुल नजदिक नजदिक है अगर आपको टेक्स्ट के बीच में गैप आजाएगा दोस्तों और अगर आपको इस लाइन को वाप इसी डिफाल्ट के उपर लेके जाना है तो वाप इस ड्रैक कर लेंगे और यहां पर इसको लेफ्ट क्लिक को छोड़ देंगे तो यह हमारी लाइन वाप इसी उसी सेप में आ है जब हम यहां पर इस पाइंट को ड्रै करते हैं इस तरफ तो आप देख रहे होगे यहां पर यह हमारे तिनों लेवल एक साथ मूग कर रहे हैं अब अगर हम इस लोग को अनलोग कर देते हैं और यहां पर मैं इसको मूग करता हूं इधर की तरफ तो यहां पर सिर्फ ले लेंगे और यहां पर हम इसका बेस्पाइंट यह दे देते हैं मुग कर लेते हैं इसको उपर की तरफ यहां पर तो यह हमारा लेवल फॉर तो क्रियेट हो गया मगर आप यहां पर देख रहे होगे फ्लोर प्लैंस के अंदर सिर्फ लेवल वन लेवल टू लेवल थी दे रहा है यहां पर बाकी सब बबल ब्लू है हम यहां पर व्यू टैब के ऊपर चलेंगे और यहां पर क्लिक करेंगे अब यहां पर प्लैन व्यू के ऊपर क्लिक करेंगे यहां पर ड्रोप डाउन में काफी सारे उप्सन आ जाएंगे अब इसमें सबसे पहले फ्लोर प्ल क्लोज कर देते हैं और साथ में अगर हमें इस लेवल को Silling । प्लैन के अंदर भी अगर लेकर आना है तो वो कैसे लेकर आएगे विव्याइब के उपर चलते हैं वापिस Plan View Plan View के अंदर यहाँ पर Reflected Silling Plan का उप्षिन है इसके अपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर Okay कर देंगे और यहाँ पर Close तो यह हमारा Level 4 इस LIST के अंदर आ गया दोस्तों और यहाँ पर गलार था बाबल का यह भी हमारा ब्लु हो गया है तो अब नेक्स्ट हम यहाँ पर इसको select कर लेते हैं एडिट टाइब के उपड़ चलते हैं तो यहाँ पर इसकी कुछ basic property दी वही है तो सबसे पहले यहाँ पर elevation base है elevation base हम यहाँ पर project base point ही रखेंगे जो कि हमारा default रहता है अब next option है यहाँ पर line weight का इससे दोस्तों हम यहाँ पर जो हमारी line है इसकी thickness को increase कर सकते हैं जैसे आपको अगर 5 thickness चीए तो यहाँ पर 5 select कर लीजिए अब यहाँ पर अगर इसका color change करना है तो आप यहाँ पर click कीजिए यहाँ पर color भी change कर सकते हो तो आप next option दे रखा है यहाँ पर line pattern जैसे यहाँ पर दे रखा है grid line half inch और आपको यहाँ पर line का pattern change करना है आपको इस pattern की जिए अगर double dash line लेनी है तो यहाँ पर select कर लीजिए तो यह line का जो pattern है आप यहाँ पर देख रहोगे एक चोटी line एक बड़ी line तो यह dash dash में connect हो जाएगी और फिर उसके बाद आता है next option symbol symbol जैसे आप यहाँ पर देख रहे होगे जो हमारा head symbol होता है यह circle में है तो यहाँ पर level head circle दे रखा है अगर आपको इसको hide करना है तो आप यहाँ पर none के उपर क्लिक कर दीजिए और ok कर दीजिए तो यह symbol hide हो जाएंगे अब यहाँ पर दुबारा ID type के उपर चलते हैं यहाँ पर मैं select कर लेता हूं इसको symbol के पर यहाँ पर मैं level head circle ले लेता हूं और उसके बाद जो next option दे है symbol at and one default अभी आप जैसे देख रहे थे यहाँ पर हमारे जो symbol थे वह राइट साइड में थे अगर आपको left साइड में भी symbol से यह तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए और ok कर दीजिए तो हमारे दोनों तरफ यह symbol आ जाएंगे एड़ी टाइप के ओपर दुबारा चलते हैं और यहाँ पर symbol at and two दे रखा है यहाँ पर भी आप अंटिक करके अगर इनको hide करना है तो hide कर सकते हों तो यह हमारी कुछ basic property थी ok friends I hope आपको यह video समझ में आयोगी thank you so much और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए like कीजिए हमारी वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए don't worry be happy keep smiling forever टाटा बब बाई thank you